हलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल अंजी जुल्री क्लास में तो आज हम ये रिंग्स बनाने वाले हैं तो उसके लिए मैंने कोड़ी और पॉंपम का यूज किया है और कुछ बीड्स और घुंगरू लगेंगे मैंने आई पिन लिया है उसमें से हम अपने पॉंपम को पास कर लेंगे और अब हमें एक स्मॉल बीड्स लिया है मैंने वह हम इसमें डाल देंगे और जो सीरा ओपन है उसे हम बंद कर देंगे यानि कि हम लोग कर देंगे आई की शेप देंगे यहां पर भी तो देखे इसी तरह हमें एक और आई पिन लेना है तो सेम ऐसे ही बीड डालके हमें यहां पर भी लोग बना लेना है तो अब फिर हम एक बड़े वाली जंपरिंग ले रहे हैं उसमें हमने घुंगरू डालना है और फिर कोडी और एक और घुंगरू यह स्मॉल वाली जंपरिंग में नहीं आएगा तो इसके लिए आपको थोड़ा बड़ा जंपरिंग लेना पड़ेगा अब मैं इसे हैंक कर रही हूँ जो मैंने अभी पॉमपम कबेस बनाया है उसमें हम इसे हैंक कर देंगे देखिए कुछ इस तरह से तो इसी तरह एक बड़ फिर से मैं आपको करके दिखाती हूँ जंपरिंग उपन करनी है और इसमें एक घुंगरू और फिर से कोडी और फ वाला बेस त्यार किया था उसमें अटाइच कर देंगे तो देखी ये रैडी हो गए है बस इन में हमें हैंगिंग लगाना बाकी है तो हम इसे ओपन करेंगे हैंगिंग को और आई पिन के साथ अटाइच कर देंगे तो इसी तारा दूसरा वाला हैंगिंग भी ओपन करेंगे और अटाइच कर देंगे तो देखे इस वीडियो में मैंने सिर्फ एरिंग्स ही बनाए हैं तो अगर आप नेकलेस की वीडियो देखना चाहते हो तो वो मैं नेक्स बार अपलोड करूँगी तो आप जरूर करते हूं उसके लिए आपको एक और आई पिन लेना होगा तो उपर जहां पर हमने हैंगिंग की जगह हमें आई पिन लगाना होगा और आई पिन में से हमें जुमकी को पास कर देना है तो आप चाहूं तो एक बी डालने के बाद उपर हैंगिंग लगा सकते हो या फिर दो सेरेमेनी में इस तरह की जुल्री बहुत पसंद की जाती है तो इस तरह से आप घर पर रेड़ी कर सकते हो जुल्री अपने लिए पॉम पॉम या फिर कोडी से रिलेटेड जुल्री यह बहुत जादा फैशन में है तो दोस्तों बताईएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं किसी नैक्स वीडियो में